वेल्कम बैक तो स्टॉक मार्केटल आज हम बात करेंगे हैप्पीस माइं टेकनोलोजी लिमिटेट के वारे में यहां बारा हजार आट सो तिरांवा यह निते रहाजार करूल के आसपास मार्केट चल ला है और उसी आपी अच्छा है तीज परसंट के ऊपर आरोसी आपर देखने को मिल ला है अलाकि वैलेशन थोड़ा से यहां पर इस टॉक का हाई है और लगाता है इसमें जब गिरावट हो रही है तो यह वैलेशन और कम हुए है पहले वैल्मोस इसका जो वैल्वेशन है वैल्वेशन इसका 100 गयासपास अब अभी 61 हो चुका है तो 50 रुपय का असपास बुक वै और मिन का हेड़कॉर्टर है यूस कैनेडा बाकि दूसरे कंट्री में भी यह काम अपना करते हैं बाकि अगर आप कंपनी के नंबर देखेंगे तो कंपनी के नंबर बुरे नहीं है लेकिन जिस तरह से सेक्टर परफॉर्म कर रहा है यह स्टॉक भी उसी सेक्टर को फॉलो से कंपनी प्लस में आगी प्रॉफिट में भी आगी है कैस दो देखेंगे तो 36 करोड से माइनस 24 करोड हो चुका है यहां पर शीरोलिंग पैटन देखेंगे तो प्रमोटर का स्टेक्स में 53 परसंट के असपास है 4 परसंट की होल्डिंग पिछले कॉर्टर में थी है 5 की यह क्योंकि जब सेक्टर रोटेशन होगा यह स्टॉक जरूर आपको चलते वह देखने मिल सकता है और एक बार सम्हाव यह हाई टूटा वहां से और अच्छी रही आ सकती है इस्टॉक के चार्ट पर आचके देखिए यहां पर सपोर्ट की बात करें तो अल्मोस 826 का एक सपो तो मैक्सिमन चांसे दिख रही गए वह दिख रही 806 के आसपास 806 के आसपास क्योंकि एक अच्छा सपोर्ट बन रहा है और उसके उपर मैंने बताया 846 यह दोनों लेवल है इसको आप चाहिए तो नोट डाउन कर सकते हैं बाकी जैसा कि मैंने आपको बताया अगर आप प आपके पॉटफोलियों होना चाहिए कि मैं आपको तखीका बताता हूं लोग यहां पे कैसे प्रॉफिट करते हैं वह आपको बताता हूं अगर आप पोजिशनर टेडिंग करते हैं तो ऐसे ऐसे सेक्टर पे फोकस अभी करिए जो बिलकुल नहीं चल रहा हो बिलकुल नही थैसे लगाईगी क्योंकि ऐसा बिलकुल करते हैं कि हर व्रेक्व साल में हर एक जरक नंबर आता है दो साल के पहले भी आ जाता है कभी-कभी तो ऐसा क्योंकि एक साल वीड, एडर साल हो चुका यह फोज़ए प्र गुमें तो ऐसा हो सकता है आगी खैसा साल महीनमे में या एक साल में कि इस टौक जो है वो अच्छा करने लगे तो वहां से आपको काफी अच्छा प्राफिट होने लगेगा तो यह जो सेक्टर वाला जो कंसेट वह थोड़ा सा फोकस में रखेगा वहां से आप बहुत अच्छा कमा सकते हैं कि इस टैडीज कोई बताएगा नहीं अपनी एनलिसिस के बाद इस टॉक को बायसल करने बारे में सोचीएगा